अस्सलाम वालेकुम viewers, hope you are doing well. So आज मैं आप लोगों के लिए ट्राउज़र का एक स्टाइलिश डिज़ाइन लेकर आई हूँ। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हम ट्राउज़र की लेंथ नॉर्मल ही रखेंगे। सबसे पहले ये मैंने पेपर लिया है। पेपर की लेंथ इस तरह से मैंने सात इंच ली है और विड्थ हम अपने पाइंचे के हिसाब से रखेंगे। पेपर को डबल करके इस पर हम मार्क करेंगे। लेंथ वाली साइड पर हमने मार्क करना है साढ़े तीन इंच पर। और अब हम यहाँ से मार्क को ये देखिए इस तरह से लेकर आएंगे। लेकर आते हुए हम इस मार्क के साथ ऊपर वाले के साथ मिला देंगे ऐसे। इसको मिलाने के बाद ये मैंने एक और पीस लिया है छोटा सा पेपर का, इसको भी हम डबल करेंगे। डबल करके इस पर हम हार्ट की शेप बनाएंगे। ये देखिए इस तरह से ऐसे हार्ट की शेप बनाने के बाद अब इसको हम कट करेंगे। जैसे मैंने पेपर पर कट किया है सेम इसी तरह से इसको मैंने हार्ड सॉरी हार्ड पेपर पर कट कर लिया है। अब इसको डबल करके हार्ड पेपर को हम पेपर के ऊपर ऐसे रखेंगे और यहाँ पर मार्क करेंगे। सेम इसी तरह से इसको थोड़ा सा ऊपर यहाँ पर रखेंगे, यहाँ भी हमने ड्रॉ करना है। ऐसे मैंने दो हार्ट के शेप्स को ड्रॉ कर लिया है। इसके बाद हम पेपर को कट कर लेंगे। आप लोग चाहें तो तीन भी बना सकते हैं। ये देखिए इस तरह से हमने अपने डिज़ाइन को कट कर लेना है। जैसे मैंने पेपर के ऊपर डिज़ाइन को कट किया है सेम इसी तरह से हम इसको बुकरम के ऊपर भी कट करेंगे और यहाँ से हम सेपरेट कर लेंगे। इस तरह से देखें मैंने बुकरम के ऊपर कट करके फैब्रिक के ऊपर पेस्ट कर लिया है और अब साइड से हम फैब्रिक को कट कर देंगे दोनों साइड से। कट करने के बाद अब दोनों कॉर्नर्स में हमने यहाँ पर दोनों साइड पर नोचिस लगा देंगे। इस तरह से दोनों साइड पर नोचिस लगाने के बाद ये जो एक्स्ट्रा फैब्रिक होगा इसको हम बुकरम की तरफ फोल्ड करके स्टिच कर लेंगे इस तरह से। फैब्रिक को मैंने स्टिच कर लिया है। अब इसके बाद ये मैंने अपना ट्राउज़र लिया है। ट्राउज़र के ऊपर हम इसको रखेंगे। पहले हम इसको डबल करके इसका सेंटर बना लेंगे। देखें इस तरह से हमने इसके सेंटर में कट लगाना है यहाँ पर। और अब हम दोनों का सेंटर बराबर रखेंगे। ऐसे सेंटर से बराबर रखने के बाद पहले हम इसको सेंटर से स्टिच करेंगे। ये देखें इस तरह से। और अब हमने यहाँ से स्टिच करना स्टार्ट करना है बुकरम के साथ साथ से।
बिल्कुल हम बुकरम के साथ साथ ही ये वाली सिलाई लगाएंगे, थोड़ा सा हटकर भी हमने ये सिलाई नहीं लगानी। इस तरह से देखिए मैंने सिलाई लगा ली है और अभी सेंटर से फैब्रिक को हम कट कर देंगे। और ये जो शेप्स मैंने बनाई हैं हार्ट की, इसमें से हमने फैब्रिक को ऐसे कट करके इसके अंदर नोचिस लगा देने हैं। ऐसे सबको हमने ऐसे ही कट करना है। देखिए मैंने फैब्रिक को कट कर लिया है। अब इसके बाद इस बुकरम को हम रॉन्ग साइड पर फोल्ड कर देंगे ऐसे। बुकरम को रॉन्ग साइड पर फोल्ड करने के बाद जो इनके कॉर्नर्स होंगे वो हम निडल से बाहर निकाल लेंगे। ये देखें ऐसे सबको हमने ऐसे ही बाहर निकालना है। इस तरह से सेट करने के बाद हम अपने पांचों को प्रेस कर लेंगे लास्ट में। ये देखिए इस तरह से मैंने अपने पांचों को प्रेस कर लिया है। लास्ट में हम यहाँ से स्टिच कर लेंगे दोनों को। अब इसके बाद ये मैंने फैब्रिक लिया है। इस फैब्रिक की सॉरी विड्थ इस तरह से है, तकरीबन आठ इंच और लेंथ है इसकी साढ़े तेरह इंच। इसके नीचे मैंने बुकरम को पेस्ट कर लिया है। अब इसको डबल करके सबसे पहला पिनटेक्स हम इसके सेंटर में डालेंगे। यहाँ पर सेंटर में पिनटेक्स डालने के बाद इसके हमने दोनों साइड पर पिनटेक्स डालने हैं। थोड़े थोड़े गैप के साथ ऐसे हम इस पूरे फैब्रिक पर पिनटेक्स डाल लेंगे। ये देखिए इस तरह से मैंने सेंटर में पिनटेक्स डाल लिए हैं। अब इसको हम डबल करेंगे और यहाँ से हम फैब्रिक को थोड़ा कट कर देंगे। ये देखिए इस तरह से इसके दोनों साइड पर भी हमने पिनटेक्स डालने हैं, इसलिए मैंने फैब्रिक को कट कर दिया क्योंकि वो हमें नहीं चाहिए था बाद में। इस तरह से देखिए मैंने दोनों साइड पर और भी पिनटेक्स डाल लिए हैं। अब इसके बाद ये मैंने फैब्रिक लिया है डेढ़ इंच चौड़ा, इसको हम यहाँ पर रख कर ये देखें यहाँ से स्टिच करेंगे। इस तरह से स्टिच करने के बाद अब इस फैब्रिक को खोलकर एक सिलाई हम यहाँ पर लगा देंगे और अब इसको नीचे वाली साइड पर रॉन्ग साइड पर फोल्ड करके नीचे से हम हैंड स्टिच कर लेंगे यहाँ से। ये देखिए इस तरह से मैंने हैंड स्टिच कर लिया है। अब ये जो बुकरम में से मेरी कटिंग निकली थी सबसे पहले, ये वो वाली मैंने कटिंग ली है। इसको हम डबल करके इस पिनटेक्स वाले फैब्रिक के ऊपर ऐसे रखेंगे और बुकरम के साथ साथ हमने मार्क करना है। ये देखें इस तरह से।
एक साइड पर मार्क करने के बाद सेम इसी तरह से हम दूसरी साइड भी मार्क कर लेंगे। इस साइड पर ये देखिए मैंने मार्क कर लिया है, आपको शायद नज़र नहीं आ रहा होगा। अब ये मैंने अपना पाइंचा लिया है, पाइंचे को हम इसके ऊपर रखकर स्टिच करेंगे। पहले इनको हम ये जो कॉर्नर्स हैंगे इनको स्टिच कर लेंगे। देखिए इस तरह से हमने दोनों को स्टिच करना है। अब इसको हम पक्का कर लेंगे। सेम इसी तरह से हम ऊपर से भी स्टिच करेंगे इसको। यहाँ पर देखें मैंने दोनों को स्टिच कर लिया है। इन दोनों को स्टिच करने के बाद अब इसको हम फैब्रिक के ऊपर ऐसे पिंटेक्स वाले फैब्रिक के ऊपर ऐसे रखकर यहाँ से यू एच यू के साथ पेस्ट कर लेंगे पहले, ताकि ये फिक्स हो जाए, स्टिचिंग करते हुए ये हिले ना। ये देखें इस तरह से हमने सेंटर से पेस्ट कर लेना है पहले। यहाँ भी हम यू एच यू लगा देंगे। यहाँ से पेस्ट करने के बाद अब ये मैंने कपड़े की डोरी रेडी की थी, उसमें से मैंने दो दो इंच की डोरियाँ कट कर ली हैं। इनके हम लूप्स बनाकर
इनको हमने पांचे के नीचे स्टिच करना है। इनको स्टिच करने से पहले हम यहाँ से पहले स्टिच करेंगे। ये देखें, ये जो हार्ट की शेप्स हैंगी पहले इनको हम स्टिच कर लेंगे, बाद में हम पांचे के नीचे लूप्स को स्टिच करेंगे। ये सिलाई भी हमने बिल्कुल किनारे किनारे पर लगानी है। देखिए इस तरह से मैंने दोनों को स्टिच कर लिया है और अब हम लूप्स को ऐसे नीचे रखेंगे पांचे के और स्टिच करना स्टार्ट कर देंगे। यहाँ पर मैं नीडल लगा लूँगी ताकि ये हिले ना। पूरे पांचे पर हम ऐसे ही स्टिच करेंगे इनको। देखें एक साइड पर मैंने स्टिच कर लिया है। अब आप लोग चाहें तो यू एच यू के साथ इनको पहले पेस्ट करके फिर भी स्टिच कर सकते हैं या वैसे ही कर लें, जैसे आपको आसान लगे वैसे आप इनको स्टिच कर लें। ये लास्ट में देखिए मैंने इस तरह से अपने स्टाइलिश Trouser Design को रेडी कर लिया है। तो कैसा लगा आपको ये डिज़ाइन? पहनने के बाद ये और भी ज़्यादा ब्यूटीफुल लगेगा। तो अगर आपको ये डिज़ाइन अच्छा लगा हो तो मेरी वीडियो को लाइक कर दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.